खैर मुझे पता है हर मुद्दे पे हर तरीके से रोने वाले लोग आएंगे। आपने पकड़ा तो इतनी देर क्यों लगा दी, आपने नहीं पकड़ा तो सरकार में जंगल राज चल रहा है, आपने मार दिया तो सरकार आ, कानून पे नहीं चल रही है, आपने नहीं मारा तो सरकार अपने कहे पे नहीं खड़ी उतर रही। सबके अपने गिरगिट के रंग हैं, समय समय पर लोग दिखाते हैं। आज सुबह साढ़े छः बजे की ये खबर है कि उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा Vikas Dubey encounter में मारा गया और ये डिक्लेयर हुआ हॉस्पिटल में ले जाके। जब कहा यह जा रहा, थ्योरी ये दी जा रही है कि गाड़ी पलट गई और भागने की कोशिश कर रहा था, हमारे पुलिस वाले की गन भी उसने चलाई हमारे ऊपर और सेल्फ डिफेंस में हमने गोली मारी और मार दिया गया। वो एक आदमी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन भी होता है, उस व्यक्ति के अंदर पहले से ही होना चाहिए कि हमें ये समाज अपराध मुक्त चाहिए, हमें अपराधियों से मुक्ति चाहिए बाय हुक और बाय क्रुक। वो व्यक्ति, उसका जो रिकॉर्ड है कई सालों का और जो रीसेंट की जो घटना है, आठ पुलिस वालों को उसने गोली से मार दिया। थ्योरी ये भी दी जा रही है सूत्रों के द्वारा, मैंने जहाँ से सुना, कि वो पुलिस वालों की लाशों को एक के ऊपर एक रख के चलाने भी वाला था। थोड़ा सा देर हो गया, उसको भागना पड़ा, पुलिस आ गई वगैरह वगैरह, तमाम अलग अलग चीज़ें हो गई, लेकिन वो ये तक करने वाला था, इतनी ब्रूटैलिटी से वो मारने वाला था। लेकिन उसके लिए लोग क्या दलीलें दे रहे हैं, सबसे पहले उन्होंने सीक्वेंस में शुरू किया कि उसकी प्रॉपर्टी क्यों डिस्ट्रॉय की जा रही है, ठीक, वो भाग गया, उसको अरेस्ट क्यों नहीं किया गया। अब जब अरेस्ट कर लिया गया तो अरेस्ट एक प्लान्ड अरेस्ट था, उसको एक ड्रामेटिकली, बिल्कुल जैसे मूवी सीन होते हैं कि पहले आप उसको वहाँ पे ले जाओ, उसको रात में बात करो, फिर सुबह वो अचानक से मंदिर के सामने दिख जाता है इतने पब्लिक प्लेस पे और अरेस्ट कर लिया। कई एंगल निकाले हैं। अभी आपको एक रिलीजियस एंगल और कास्ट वाला एंगल भी दूंगा मैं, आप वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि चीज़ें क्या है ना, आप लोग या आप पता नहीं कौन सी जनता देख रही है मुझे, भाजपा समर्थक है, भाजपा विरोधी, लेफ्टिस्ट, लिबरल, सेकुलर, मुस्लिम, हिंदू, कौन देख रहा है मुझे नहीं पता। लेकिन आप लोग क्या करते हैं, आप लोग सिर्फ अपना ओपिनियन देना जानते हैं, सुनना भी सीखिए, क्योंकि मैं सुन के आया हूँ सारी न्यूज़, सारे रिपोर्ट, सबके पॉइंट, सबके ट्वीट्स देख के आ रहा हूँ, तो मैं सोच रहा हूँ अब मेरी बारी है, मैं भी सुना देता हूँ थोड़ा। तो अभी लोग कह रहे थे कि अरेस्ट क्यों नहीं किया, अरेस्ट कर लिया तो ड्रामेटिक अरेस्ट है, इसके आगे क्या होगा। आ, एक कोई मैडम है, कांग्रेस समर्थक हैं, लाइव डिबेट पे कह रहे थे कि योगी जी ने तो कहा था कि हम इनको उत्तर प्रदेश में कोई क्रिमिनल रहेगा तो मार दिया जाएगा या तो उत्तर प्रदेश में ही नहीं रहेगा। अब अगर पुलिस ने इनकाउंटर में मार भी दिया, ठीक है, उसको जस्टिफाई नहीं करना चाहिए, हमारे यहाँ कानून है तो कानून की भी एक प्रक्रिया है, फिर तो कानून को हटा देना चाहिए अगर सबको मार के ही निपटाना है तो। लेकिन जिस तरीके का क्राइम है उसका, जैसा वो क्रिमिनल है, आ, मुझे नहीं लगता कि अगर उसको डायरेक्टली शूट आउट में भी मार देते, मतलब विलिंगली वन टू वन करके भी, हाँ, इसी इंटेंशन से कि तुमने इतने को मारा तो हम तुमको मार देंगे, मैं उसको भी जस्टिफाई कर देता कि वो हरकत भी सही है। आपने, आप लोगों ने एक मिनट के लिए उन लोगों के बारे में नहीं सोचा कि जो आठ पुलिस वाले मरे हैं, मतलब उन्होंने कितनी तकलीफ सही, वो मरे, उन्होंने अपनी शहादत दी, उनके परिवार वाले, एक आदमी मरता उसके बाद कई लोग और मर जाते हैं, परिवार वालों में से कितने लोग डिप्रेशन में चले गए होंगे, कितनों का घर उजड़ गया होगा, कितनों के सर से छत हट गई होगी। आपने उनका नहीं सोचा, लेकिन आपने ये सोचा कि एक गैंगस्टर जिसने कई लोगों की जान ली होगी, उन कई लोगों का आपको नहीं पता, तो कम से कम उसका ही ध्यान दीजिए जो आठ लोग मरे हैं। आपको कुछ दिमाग में नहीं रखना, आपको सिर्फ अपनी पॉलिटिक्स खेलनी है, क्योंकि आपको अपने पर्टिकुलर सेलेक्टिव जो पॉलिटिशियन होते हैं, जो पार्टी होती है, जिसका पार्टी लाइन के जो थॉट्स होते हैं, उसके हिसाब से चलना है। और ये मैंने बहुत सारे सपाइयों और कांग्रेसियों में नोटिस किया है। उसी से फिर सपा समर्थक और आ, क्या नाम है, अखिलेश यादव की बारी आ जाती है कि अखिलेश यादव कहते हैं दरअसल ये कार नहीं पलटी, राज खुलने से सरकार पलटने से बच गई। मैं इनको एक ही सुझाव और अपना ओपिनियन देना चाहता हूँ कि यादव जी और जितने भी इनके समर्थक हैं, यादव समर्थक जितने भी हैं, वो ये समझें कि हो सकता था कि इतने समय तक वो आपकी पार्टी में भी रहा, क्या पता आपके भी कई राज खुल जाते और बहन जी के भी कई राज खुल जाते, तो आप लोगों को इस बात से खुश होना चाहिए कि आपके भी राज खुलने से बच गए। तो खैर, आप, आपको अपनी पॉलिटिक्स पहले खेलने, क्योंकि अब तो मर गया, आप जो चाहे बोल सकते हैं, वो पलट के जवाब तो देने वाला नहीं है कि मैं तुम्हारे भी राज खोल दूंगा, तो आप बोल लीजिए जो बोलना है। फिर अब प्रियंका गांधी वाड्रा मैडम क्या कहती हैं, आप ये सुनिए। अपराधी का अंत हो गया, अपराध और उसको संरक्षण देने वाले लोगों का क्या। ये ट्वीट 9:33 AM 10 जुलाई का ही है। मतलब जब उनको घटना का उनको बोध हुआ कि ये चीज़ हो गई है, तो अब उन्होंने सोचा मैं क्या बोलूं, जिस यूपी की राजनीति में कर रही हूँ, जहाँ पे जिस गद्दी पे एक ऐसा सीएम बैठा है जिसने पहले ही वार्निंग दे दी थी कि उत्तर प्रदेश में गुंडई करोगे, गैंगस्टर बनोगे, डॉन बनोगे तो मार दी जाओगे, या तो उत्तर प्रदेश में रहो ही ना, छोड़ के चले जाओ। उसने अपने कहे हुए शब्दों पे खड़ा उतरा। अगर, अगर ये इंटेंशनल था तब भी, इंटेंशनल होता तब भी, उस केस में एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, एक सिचुएशन दे रहा हूँ, उसकी यही इच्छा थी कि ऐसा ही हो, और अगर एक्सीडेंटली हो भी जाता है वो तो अपने कहे पे उतरा, ठीक। अगर ये ऐसा गैंगस्टर था कि राज्य मंत्री को मारने के बाद भी बेल पे घूम रहा था, इसके खिलाफ जो गवाह थे वो मुकर चुके थे, और इसको संरक्षण किसने दिया? उस वक्त की सपा सरकार ने। तब तो किसी को ध्यान नहीं आया कि कोई मंत्री को मार के घूम सकता है इतने खुले में, तो सुरक्षा कहाँ है सरकार की, जंगल राज कहाँ है, तभी सपा समर्थक कहाँ थे। अब कुछ इंटरेस्टिंग बातें भी सुन लेते हैं। पवन खेड़ा कहते हैं, कांग्रेसी हैं, interestingly he choose to travel only to BJP rules state.
Vikas Dubey के लिए कह रहे हैं, तेईस घंटे पहले का ट्वीट है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, नौ जुलाई का। इनको कोई रिप्लाई देता है बहुत ही प्यारा सा, मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैं दिखाना चाहता हूँ कि interestingly even he struggle to find any Congress rule state in India. मतलब उसको भी कांग्रेस रूल स्टेट ढूंढने में बहुत मुश्किल हुई, इसलिए आसपास के जो भी भाजपा स्टेट मिले वहाँ घुस गया। अब इसमें मैं एक चीज़ समझ रहा हूँ कि बहुत लोग, मैं अगर मुझे एक आध स्क्रीनशॉट मिल जाएंगे क्योंकि मैंने लिया नहीं, मैंने उसको ज़रूरी समझा कि उसका एक वीडियो बना के उस पर बात करूँगा, लेकिन अगर मिल गया तो मैं डाल दूँगा प्रूफ के लिए कि बहुत लोग ये एंगल देना चाह रहे हैं कि वो दुबे था इसलिए उसको टेररिस्ट नहीं कहा गया। अगर कोई मुसलमान होता, खान होता, अंसारी होता, आ, कुछ भी होता तो वो एक टेररिस्ट बन चुका होता अब तक, है रिलीजियस इशू पे बात आ जाती, हिंदू मुस्लिम हो चुका होता। मैं भी इन लोगों से वही कह रहा हूँ कि अगर वो दुबे नहीं होता, खान होता, अब मेरा रिप्लाई है, सुन लेना, उसका तर्क के हिसाब से आंसर देना और फालतू की बातें करनी हो तो कमेंट करने की जरूरत नहीं। अगर वो खान, अंसारी या कोई मुसलमान होता तो शायद तुम लोग भी शर्मिंदा हो रहे होते कि मार कैसे दिया, तुम्हारी उम्मा खड़ी हो जाती बचाने के लिए उसको कि भले ही वो एक क्रिमिनल है लेकिन वो मुसलमान है, उसके साथ गलत हो गया, वो तो अपने जिहाद पे निकला था, वो तो अपने कुरान का काम कर रहा था, हम उसके साथ हैं, ठीक, यही बात है ना। लेकिन Vikas Dubey जब से पता चला है कि वो गैंगस्टर है, उसने इतने लोगों की हत्या की, उसके खिलाफ भारत का हर एक हिंदू वर्ग है, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो एक दूसरे के विरोधी भी हैं, लेकिन वो भी चाहती हैं कि उसको सजा हो। किसी ने ये एंगल नहीं खेला कि वो हिंदू है इसलिए छोड़ो, वो ब्राह्मण है इसलिए छोड़ो, कोई कास्ट, कोई किसी चीज़ की पॉलिटिक्स नहीं। The frustrated Indian का एक ट्वीट पढ़ना चाहता हूँ, मुझे रिलेटेबल लगा तो मैं सोच रहा हूँ पढ़ के सुना दूँ आपको। He is a Brahmin, yet you won't see any Hindu tweeting in solidarity. No one will stand with him, no Brahmin will cry injustice or prejudice. Basically the question of religion and caste won't even arise. ये डिफरेंस बना रहेगा। ये बिल्कुल सही बात है। हमें घंटा फर्क नहीं पड़ता, हमारे लिए क्रिमिनल एक क्रिमिनल है, और इतना ब्रूटल क्राइम करने के बाद भी अगर उसको सिंपैथी दी जाए, अरे उसकी माँ ने तक कह दिया कि उसके साथ जो हो सके आप करिए। मैं मैं देखना चाहता हूँ कि मीडिया क्या रिएक्शन लेगी, लेकिन बुरा तो लगेगा, उनका बेटा है, बहुत ज़्यादा इनको घुस घुस के नहीं रिएक्शन लेना चाहिए, लेकिन उन्होंने कह दिया था आपको जो हो सके करिए, एक माँ ने कह दिया था। तो कास्ट वाली बात और रिलीजन वाली बात तो बहुत दूर आ गई। उमर खालिद का एक ट्वीट दिखाना चाहता हूँ नौ जुलाई का, और उसका रिप्लाई भी बहुत इंटरेस्टिंग था इसलिए मैं दिखाना चाहता हूँ। पहले ये पढ़िए खालिद का tweet. A gangster like Vikas Dubey with high profile connection roams free despite killing cops, but a young activist is literally abduct by, abducted by police without any arrest warrant. Abhinav Khare का रिप्लाई देख लीजिए, आप पढ़ सकते हैं खुद भी। Not one Hindu supported Vikas Dubey, बिल्कुल सही बात है, but your entire Umma defends every criminal by renaming them activist. Umma ही छोड़िए, जितने जो लेफ्टिस्ट हैं, रवीश कुमार, उनको तो खैर जाकिर नायक वाला आप वीडियो अगर देखेंगे तो पता है, अगर किसी ने नहीं देखी हो तो बताना, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा ज़रूर, देखी हो चाहे नहीं देखी हो। तो कैसे जाकिर नायक ने थोड़ी तारीफ वारीफ की है रवीश कुमार की, उस पर आते हैं। Remember the funeral procession of Yakub Memon.
याकूब मेमन कौन था और उसके नमाज जनाजा में कितने लोग गए थे, ये किस किसी से छुपा नहीं है। और इस बात के लिए आज भी इन लोगों से सवाल पूछे जाते हैं, क्रिटिसाइज़ किया जाता है, लेकिन इसका जवाब इनके पास है नहीं, क्योंकि इनके लिए इनकी उम्मा पहले है, संविधान बाद में है, जस्टिस बाद में है। ये आज, आज की डेट में कोई Vikas Dubey से दस गुना छोटा क्रिमिनल मारा जाए, इनके प्लेकार्ड बाहर आ जाएंगे, ह्यूमन राइट्स बाहर आ जाएंगे, जस्टिस मांगने के लिए संविधान खतरे में पड़ जाएगा, सब कुछ हो जाएगा और वो एक एक्टिविस्ट बन जाएगा दो दिन में, और जस्ट दस चीज़ें लेके आ जाएंगे लोग जस्टिफाई करने के लिए। खैर मुझे पता है हर मुद्दे पे हर तरीके से रोने वाले लोग आएंगे। आपने पकड़ा तो इतनी देर क्यों लगा दी, आपने नहीं पकड़ा तो सरकार में जंगल राज चल रहा है, आपने मार दिया तो सरकार आ, कानून पे नहीं चल रही है, आपने नहीं मारा तो सरकार अपने कहे पे नहीं खड़ी उतर रही। सबके अपने गिरगिट के रंग हैं, समय समय पर लोग दिखाते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अपना पॉइंट ऑफ व्यू कमेंट बताइए कि आपका क्या सोचना है इस मुद्दे पे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।